नमस्कार मैं हूँ अंकोर और आप देख रहे हैं सत्त हिंदी का नियोज बुलेटर एक नजर अब तक के सुख्यों का के अंदर सरकार ने गुरुबार को संसद में एक वकफ संशोदन विधेक 24 पेश किया इसका जमकर विरोध होने लगा लेकिन विपक्त के विरोध के बाद भी सरकार कहा मानने वाली थी ना अभी मानती ना कभी उसका विरोध माना गया अतीत में भी लेकिन सरकार के पास ऐसी म रोद करती हुए कहा ये विद्यक समिधान पर एक मौलिक हमला है इस विद्यक के माध्यम से वो ये प्राबधान कर रहे हैं कि गयर मुस्लिम भी वक्फ गवर्निंग काउंस्लिल के सदस से हो सकते हैं उन्होंने कहा कि मैं आपके माध्यम से सरकार से पूछना चाहूंगा कि क् गयर हिंदू अयुद्या मंदिर बोड का सदस से हो सकता है विन्गोपाल ने कहा कि धर्म की स्वतंतरता पर सीधा हमला है अभी ये लोग मुस्लिमों के पीछे पड़े हैं इसके बाद इसायों फिर जैन का नमबर आएगा उन्होंने कहा कि हर्याना और महराश चुनाओं को बेपक्ष करेगा ये तो पता था लेकिन चंद्रबाबु नाइडू की पार्टी टीडीपी ने क्या खेल खेला है और चिराग पासबान भी अपना स्टेंड अब लेने लग गए है वो भी बीजेपी सरकार के राश्ते में रोडा बन कर आए टीडीपी ने कहा कि हम विरेक सबी हितधारकों को समिति में प्रामश करने दें हाना कि बिल में कुछ भी गलत नहीं है और यह मुस्लमानों के खिलाफ नहीं है लेकिन फिर भी बहतर होगा कि संसत की समिति इस पर बारीकी से विचार करें और फिर क्या था बिल को मजबूरन सिलेक्ट कमिटी के पास भेज जाए क्या पता कि टीडीपी एलजेपी ने बहुत तरीके से बिलका विरोध किया कि विरोध भी ना लगे और बात ना माने तो बाद में देखा जाए लेकिन निटिशकुमार की पार्टी जेडियू ने खुलकर समर्थन किया जेडियू नेता और केंद्रिय मंत्री राजी पान विरोधी बताता है, यहां उधारत दिया जा रहा है कि अयोध्या का मंदिर गुरुद्वारा, अरे मंदिर और संस्ता में आपको अंतर नसर नहीं आता है, तो आप कौन सा तर्क दर दे रहे हैं? यह मंदिर नहीं है, आपकी मस्जिद से छेड़-छार करने का प्रयास नहीं किया जा रहा है दलन सिंग ने कहा यह एक कानून से बंदी हुई संस्था है उस संस्था को पारदस्थी बनाने के लिए कानून बनाने का है इसके बाद नीतिश कुमार की पार्टी का ये रुक देखने वाला है मतलब है दुनिया उसी की जमाना उसी का और गीत भी उसी का ऐसा ही नीतिश कुमार कर रहे हैं जिसके सरकार के साथ उसी के गीत गाने लग रहे हैं अपने स्टेंड को भूल जाते हैं और दूसरी तरफ का जारा है कि BJP RSS नया अन्ना हजारे बिहार में छोड़ दिये हैं और वो तेज़स्वी यादब के साथ नीतिश कुवार को भी कमजोर करने में जुट गए हैं। पीडी तक को भुगतना पड़ा। पीजेपी अपनी हताश, निराश और चंद कट्र समर्थकों के तोश्ची करन के लिए ये कर रही है। उन्होंने कहा कि गयर मुस्लिम को बोड में शामिल करने का उचित नहीं है। वक्फ संपत्यों को रेगूलेट करने के नाम पर किसी संपत्यों को वक्फ के कबजे में कैसे माना जाए इसे फिर से तैक करने के लिए सरकार एक विधहक लाई है। इसमें वक्फ संपत्य की परिभाशा से लेकर राज्यों में वक्फ बोडों के ढाचे को बदलने तक कई महत्तपून संशोधन शामिल है। हाना कि All India Muslim Person Law Board ने इस भिल के मद्दिनेजर कहा है कि वो मौझूदा वक्फ कानून में किस तरह का कोई बदलाव मनजूर नहीं करेगा। वक्फ संशोधन विदहक 2024 वक्फ अधिनियम 1995 में संशोधन करने के लिए है। इसमें परस्ताव है कि राज्य सरकार वक्फ बोडों में एक गयर मुसलिम मुख्यकारी अधिकारी और कम से कम दो गयर मुसलिम सदस्यों को नियुक्त कर सकेगी। इसके अलाबा प्रस्तावित प्रमुख बदलाओं में जिला कलेक्टर को जांच करने की ताकत देना कि कोई संपत्ती वक्फ संपत्ती है या सरकारी जमिए। परस्तावित विधेक में कहा गया है कि अगर कलेक्टर ये निर्धारत करता है कि समपत्ति सरकारी समपत्ति है तो वो revenue record में आवश्यक्त हुधार करेगा और इस समन्द में राजे सरकार को एक report प्रस्तुत करेगा एक उपखंड में ये भी का गया है कि ऐसी संपत्ति को वक्व संपत्ति के रूप में नहीं माना जाएगा जब तक कि कलेक्टर अपने रिपोर्ट पेश नहीं कर देता ब्यपक्ष के साथ भाजपा के वह सयोगी भी मागों में अने लगये हैं जिन सयोगी की वज़े से केंद्र में दिस सरकार डिकी हुई है वेपक्ष लगातार मांग कर रहा है और प्रोटेश कर रहा है कि स्वास्ते भीमा से GST हटाया जाए लेकिन आप वेपक्ष को BJP सरकार की बैसाखी यानि TDP और जंसेना पार्टी के साथ भी मिल किया है इन दोनों दलों ने स्वास्तो और जीवन भीमा और हैंडलूम पर लगाये गए GST को वापस लेने की मांग किये हैं ये मांग लोकसबा में बजट पर चर्चा के दोरान उठाई गई और इनके साथ राहूल गांदी जैसे नेता जिस पर घेर रहे हैं वो भी सरकार से हटाने क की मांग किये हैं बजट पर बोलते हुए टीडीपी के नरसराव पेट और लाबू श्रीकेशन देवरायलू ने कहा कि कई सदस्यों ने लॉंग टम कैपिटल गेंस देक्स 20% से 12% करने की बात कही है उन्होंने इंडेक्सेशन की बात कही है टीडीपी सांसर ने कहा कि बाहर बहुत चर्चा हो रही है इसलिए मुझे उम्मीद है कि वित्मंत्री इस पर गौर करेंगी और इंडेक्सेशन पर दोबारा विचार होना चाहिए क्योंकि मेडल क्रास के लोग सोचते हैं कि रियल स्टेट एक ऐसी चीज है जिसमें वो सोरक्षित रूप से निवेश कर सकत हैं हमें लगता है कि इसे प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए इसके अलावा देवरायलु ने स्वास्ते और जीवन वीमा पर जीएश्ट को वापस लेनी की भी मजबूत वकालत की उन्होंने कहा है कि स्वास्ते वीमा पॉलिसियों पर 18% जीएश्टी है अगर 75% लोगों के हैं तो उनमें से वरा değiş比如 55% स्वास्ते वस्शिक्सण वीमा होगा यह असमान संख्याएं इसका उल्टा होना चाहिए और कम लोगों के पाश जीवन वीमा होना चाहिए या कम से कम संख्या बरावर होनी चाहिए लेकिन किसी तरह यह एक दिषय में जुका हुआ है इसे केब के साथ ही जन सेना के मचली पटनम सांसद में मांग किया है कि जीवन और चिकिस्सा भीमा पर जीएश्ट ये वापस लिया चाहे राजिस्थभा की सभापती जगदीब धंकड आज सदन में काफी नारास नजर आए वेपक्स की नारेबाजी के बाद उन्होंने ये तक कह दिया कि वो अपने आपको यहां बैठने में सक्चम नहीं पा रहे हैं इसलिए कुछ समय के लिए यहां से जा रहे हैं जैराम नमेश के बोलने पर धंकड ने कहा कि अमरियादित आचरण मत अपना ये जैराम नमेश हसिये मत आपकी आदते मुझे पता हैं अब मेरे पास एक ही विकल्प है मैं अपनी शपत से दूर नहीं भाग रहूं मैंने आज जो धेका है सतस ने जिस तरह का वेभार किया शारीरी रूप से किया जिस तरह का वेभार इधर से भी हुआ मुझे हाउस का समर्तन जितना चाहिए था उत्रा नहीं मिला है इसके लिए मैंने प्रयास में कोई कमी नहीं की मैं अपने आपको यहां बैठने में सक्षम नहीं पा रहा हूं इसलिए कुछ समय के लिए यहां में उसका वेभार से जारा हूं उनों ने ये भी बताया कि कैसे उनपर अखवारों के ज़रीए भी हमला किया हुआ हुआ कि एक प्रमुक अखवार उसका मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं कितनी घलट टिपणी की है मैंने देखा है, मुझे लगाता चुनौती दी जा रही ह ये चुनौती सभापती के पद को दी जा रही है ये चुनौती इसलिए दी जा रही है कि जो व्यक्ति पद पर बैटा है वो इसके लायक नहीं है ऐसा ये लोग सोचते हैं दोखी मन से मैं कुछ समय के लिए अपने आपको यहां बैठने में सक्षम नहीं पाना हूँ पहरे सोलम्पिक दोहजार चौबिस से अयोगी गोशित होने के एक दिन बाद निराश विनेस फोगाट ने गुरुबार सुचल मेडिया पोस्ट के जरिये कुष्टी से सन्यास की गोश्णा की विनेस ने एक्स पर लिखा मा कुष्टी मुझसे जीत गई मैं हार गई आपके स विनेस फोगाट ने पेरे सोलम्पिक में आयोगी करा दिये जाने के बाद कुष्टी को अलबिदा कह दिया इस पर भारतिय महला पहलबां साक्षी मलिक ने कहा कि विनेस तुम नहीं हारी है हर वो बेटी हारी है जिनके लिए तुम लड़ी और जीती उन्होंने लिका है कि स्वागत और अभिनेंदा ने एक मेडलिश की तरह ही किया जाएगा सियम ने लिखा कि हर्याना सकार ओलम्पिक राजत वदक विजेता को जो सम्मान इनाम और सुभधाएं देती है वो सभी विनेस फोगाट को भी कृतिगिता पूरबक दी जाएंगी भारती रैसलर विनेस फोगाट पेरिस ओलम्पिक से डिस्क्वालिफाई कर दी गई इसके बाद उन्होंने सन्यास की घोशना कर दी इस पर विनेस के गुरू और ताउ महावीर सिंग ने कहा है कि वो विनेस को मनाएंगे कि अभी सन्यास ना ले और दोहजार अठाइस की त को यार करें वो बहतर कर सकती है और खूम मेहनत की है उससे हलकी सी चूक हो गई अगली बारत वदक लाएगी हम सब उसको समझाएंगे विनेस को लेकर कई राजनेता और कई विसलेशक ये दाबा कर रहे हैं कि उनके साथ साजिश की गई है इस मसले पर उनके ताउ महावीर फोगाट ने कहा कि खेल के अपने नियम है विनेस के साथ किसी तरकी साजिश नहीं हुई है अगर ऐसा हुआ होता तो वो खोद कह देत कि विनेश फोगाड फैरे स्केस नल मैस से पहले आयोग्य करार दे दी गई उस में अमेरिका की महला पहलबां सारा हेल्ले-ब्रांट पी पहलबांग को अंदाजा रहा होगा कि इस तरह से उनका ओलंपिक अभ्यान समाप्त होगा सारा ने कहा कि मुझे लगता है कि विनेश एक शांदार प्रतिद्वन्दी शांदार पहलबान और इंसान हैं भारती पहलबान अंतिम पंगाल और उनके सपोर्ट स्टाप को पेरिस ओलंपिक से वा वाले से बताया है कि अंतिम पंगाल और उनके पूरे श्टाफ को अनुशासनात्मा को लंगन के बाद वापत भेजने का नड़ने लिया गया है इससे पहले अंतिम पंगाल पेरिस महला कुष्टी इवेंट के 53 किलोग्राम भार्ग वर्ग में बूरी तरह से हार कर ओलंपि पेरिस ओलंपिक में भारत का अभीर तक एक भी गोल्ड मेडल नहीं आया है ये पूरी उम्मीद विनेश के बाद अब नीरत चौपडा पर है आज नीरत चौपडा एक्शन में होंगे ये मुकाबला आज भारती से मनुसार रात 11 बज कर 55 मिनट पर खेला जाएगा बतादे टोकियो में 2021 में गोल्ड जीतकर नीरत चौपडा ने इत्यास रचा था पैरिस में वो मेडल डिफेंड करने वाले उलिंपिक इत्यास के पांच में और भारत के पहले जैवलिन थ्रोर बनना चाहेंगे वो व्यक्तिकत इवेंट में दो गोल्ड जीतने वाले पहले भारतिय बन सकते हैं नोबल पुरुस्कार विजेता प्रोफेसर मोहम्मद यूनिस के नितुरतो वाली अंत्रिम सरकार गुरुबार को शपत लेगी रात साड़े आठ बजे की करीब सरकार का शपत ग्रहन समहरों होगा उनके साथ एक दजन से अधिक सदस्यों के शपत लेनी की को जन्रल वकर उजमान ने बुद्भार को एक बयानमली का पश्यमंगाल के पूर मुख्यमंत्री बुद्देव भटचार का नेधन हो गया है बुद्देव भटचार ने 80 साल के उमर में अपनी अंतिम सांस ले वो कई दूनों से बीमार चल ले थे बुद्देव भटचार के नेधन से दुखी हूँ अब तक के सुर्खों में इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहे है सत्तिहिंदी.com के साथ